Hey guys, welcome back to the session. आज हम बात करने वाले हैं एनर्जी या फिर Coal Crises in India, यानी कि भारत में जो ऊर्जा या फिर कोयले का संकट चल रहा है उसके ऊपर हम ESSAY WRITING करने वाले हैं, जो कि हमारे CAPF एग्ज़ाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। हमारे एग्ज़ाम में काफ़ी कम दिन बचे हैं तो हम आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे और वीडियो को डायरेक्टली शुरू करते हैं। तो क्या होता है हमारा इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन की अगर हम बात करें तो हम कह सकते हैं recently India witness acute power shortage due to higher demand and unavailability of the adequate coal supplies. तो क्या है इसका मतलब कि रिसेंटली यानी कि हाल ही में भारत जो है वो अक्यूट पावर शॉर्टेज यानी कि भारत में जो पावर की शॉर्टेज रही, कमी रही, वो हमें कुछ देखने को मिली और भारत जो है उसका एक गवाह रहा। ड्यू टू हायर डिमांड, क्योंकि हमारे यहाँ क्या हो रही है, डिमांड जो है वो लगातार बढ़ती जा रही है और अनअवेलेबिलिटी यानी कि हमारे पास उपलब्ध नहीं है। एडाक्वेट का मतलब होता है पर्याप्त, unavailability of adequate coal supplies यानी कि भारत में जो है वो अक्यूट पावर शॉर्टेज का जो भारत है वो गवाह बना। वो इसलिए बना क्योंकि हमारे यहाँ एडाक्वेट कोल सप्लाईज नहीं है और इसकी आपूर्ति नहीं हो पाती है, जिसके कारण हमारे भारत में बिजली की जो कमी है वो देखने को मिल रही है। More than 100 million unit of energy shortage noted during the month of April 2022। मतलब क्या, इसका मतलब ये है कि हमारे भारत में 100 मिलियन यूनिट एनर्जी जो है इसकी कमी को नोट किया गया केवल और केवल अप्रैल 2022 के महीने में, ठीक है। State of Rajasthan, Haryana, Punjab, UP, Bihar and Madhya Pradesh were the most affected state, यानी कि भारत के जो कुछ राज्य हैं जिनके नाम है राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, यूपी, बिहार एंड मध्य प्रदेश, ये सारे ऐसे राज्य हैं जो इस कमी के चलते काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हो रहे हैं। अगर हम नेक्स्ट पैराग्राफ की बात करें तो क्या होता है, India is second largest country in the term of population, यानी कि जो हमारा भारत देश है वो जनसंख्या के दृष्टिकोण से विश्व का दूसरा सबसे बड़ा देश है। Where the uses of electricity is rising day by day, जहाँ क्या हो रहा है, इलेक्ट्रिसिटी का यूज जो है वो दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है। इन टुडेज इंडिया, अगर हम आज के भारत की बात करें, आज भारत में क्या होता है, electricity has reach the far flung areas also the people getting benefit from it, यानी कि भारत में क्या है कि आज जो हमारे इलेक्ट्रिसिटी है वो दूर दराज के क्षेत्रों में भी जो है वो पहुंच चुकी है और लोग जो है इसका बेनिफिट ले रहे हैं, लाभ उठा रहे हैं। Electricity plays an important role in a overall development, यानी कि जो हमारी इलेक्ट्रिसिटी है, जो लाइट है, ठीक है, वो क्या कर रही है, वो इंपॉर्टेंट रोल जो है वो प्ले कर रही है overall developing including technological and develop technological development of the society and that of the country, यानी कि जो हमारी इलेक्ट्रिसिटी है वो भारत के समाज में टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है, जिससे कि हमारा टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट हो सके, ठीक है। हाउएवर, हालांकि technological development require more electricity, हालांकि जो हमारे और टेक्नोलॉजिकल जो डेवलपमेंट है वो क्या करते हैं, ज़्यादा एनर्जी की जो है वो डिमांड करते हैं और उनके लिए ज़्यादा एनर्जी जो है वो चाहिए। Electricity need of many industries like railways, agriculture and household users is growing day by day. यानी कि जो हमारी इलेक्ट्रिसिटी है वो कई इंडस्ट्रीज़ के द्वारा जो है वो दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, जिनमें कि रेलवे हो गए, एग्रीकल्चर हो गया, हाउस होल्ड हो गए। तो इन जगहों पर जो हमारे इलेक्ट्रिसिटी के यूजर्स हैं वो काफ़ी तेज़ी से दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं। नेक्स्ट हमारा स्लाइड क्या होता है, the current demand of power is barely a little over half of the India's total installed power generation capacity of approximately 400 gigawatt. यानी कि जो अभी हमारे करंट की अगर हम बात करें, यानी कि हमारा वर्तमान में जो पावर है वो बेयरली यानी कि मुश्किल से ही क्या हो पाता है, half of the total installed power, यानी कि भारत में जितनी पावर बनाने की क्षमता है उसके आधे से थोड़े ही अधिक हम मुश्किल से जो है वो पावर जनरेट कर पाते हैं। और भारत की जो पावर कैपेसिटी है वो मैक्सिमम कितनी है, 400 गीगावाट है, और हम इसका आधे से कुछ अधिक भाग ही जो है वो पावर में कन्वर्ट कर पाते हैं, उसके आगे हम एनर्जी को नहीं बना पाते। ठीक है, हाउएवर हालांकि due to unavailability of the coal supplies this power shortage are witness. हालांकि क्या होता है कि जो इस तरीके की कोयले की सप्लाई है यह उसमें कमी होने के कारण जो हमारा भारत है वो क्या हो रहा है, पावर यानी कि जो हमारी इलेक्ट्रिसिटी शॉर्टेज है उसका ये गवाह बन रहा है। The shortage of coal supply occur almost every year and despite various measures India is not succeeded in overcoming the problem. यानी कि भारत में क्या है कि जो हमारी कोयले की सप्लाई है उसकी कमी हमें हमेशा देखने को मिलती है और इसके वजह से हर वर्ष हमारे यहाँ जो है वो, अ, इलेक्ट्रिसिटी में कमी आती है। इसके बावजूद भी, मतलब डेस्पाइट वेरियस मेजर्स यानी कि कई सारे कदम उठाए गए, इसके बावजूद भी क्या होता है, India is not succeeded in overcoming the problem, यानी कि भारत जो है वो इस प्रॉब्लम को ओवरकम करने में जो है वो सफल नहीं रहा। To address the issue of power shortage underlying issues and strategical problem are need to be sorted out for the, for the same of the solution is to make sure coal power plant stockpile enough fuel. मतलब क्या है इसका मतलब ये है कि इन सभी क-, अ, समस्याओं की जो पूर्ति है वो हो जाए, उसके लिए क्या करना चाहिए हमें जो है एक, अ, मतलब स्ट्रेटेजिकल मतलब पावर, अ, स्ट्रेटेजिकल मतलब हमें एक बनानी चाहिए, स्ट्रेटजी बनानी चाहिए उसके ऊपर, और उस चीज़ को जो है हमें नोटिस करना चाहिए कि किस तरीके से हम अपने पावर शॉर्टेज को जो है वो कम कर सकते हैं, उसके सोल्यूशन पर हमें ध्यान देना चाहिए। नेक्स्ट हमारा क्या होता है पैराग्राफ, इसमें बोला गया है कि India's coal dependency for power, यानी कि भारत में जो पावर है उसको बनाया जाता है तो किस तरीके से हम कोयले के ऊपर डिपेंडेंट है, इसके बारे में अगर हम पढ़ें तो एज ऑफ सितंबर 2021, यानी कि अगर हम 2021 तक के सितंबर की बात करें तो उसमें क्या कहा जाता है कि the thermal power which included power generated from burning coal, gas and petroleum comprised 60% of India's installed capacity in power generation. मतलब ये है कि अगर हम सितंबर 2021 की बात करें तो उस समय एक डाटा आया था, उस डाटा में ये कहा गया था कि हमारे जो थर्मल पावर प्लांट हैं, अब इसमें क्या होता है कि जो हमारे भी जितने भी हमारे थर्मल पावर प्लांट हैं उनमें क्या होता है कि वहाँ पर जो बिजली बनाई जाती है, कि जो पावर जनरेट किया जाता है वो बर्निंग कोल के द्वारा किया जाता है, गैसों के द्वारा किया जाता है और पेट्रोलियम के द्वारा किया जाता है। और ये भारत का लगभग जितनी भी एनर्जी इंस्टॉल्ड है उसका 60% जो कैपेसिटी है वो केवल हमें थर्मल पावर प्लांट से जो है वो देखने को मिलती है, ठीक है। Two hundred and ten gigawatt of the total three ninety six gigawatt coal based power generation capacity account, uh, account for about fifty percentage of India's total power capacity as on March 2022। मतलब क्या है इसका मतलब ये है मार्च 2022 तक की बात है, उसमें क्या कहा जा रहा है कि हमने तीन सौ छियानवे गीगावाट जो है वो बिजली बनाई, जिसमें से 210 गीगावाट जो टोटल बिजली है वो किसके द्वारा आ रही है, coal based power generation capacity से आ रही है, जो कि हमें बताता है कि accounts for about 53% percentage of India's total, यानी कि इसका मतलब क्या हुआ कि जो भारत है उसका 50% परसेंटेज जो हमारी एनर्जी है वो डायरेक्टली किस पे डिपेंडेंट होती है, वो डिपेंडेंट होती है कोल के ऊपर। तो हम देख सकते हैं कि हमारे जो एनर्जी कैपेसिटी है वो किस तरीके से कोयले के ऊपर डिपेंडेंट है। तो 53% परसेंटेज ऑलमोस्ट जो एनर्जी है हम कोयले के द्वारा ही बनाते हैं, ठीक है। Presently about 20% percentage of India's thermal coal requirement are imported, यानी कि प्रेजेंटली यानी कि वर्तमान समय में जितनी हमें आवश्यकता है कोयले की उतनी कोयला हम बाहर से खरीद करके नहीं मंगा सकते। हमने सिर्फ 20% परसेंटेज यानी कि अगर मुझे 100 रुपये की ज़रूरत है तो हमने बाहर से मात्र 20 रुपये ही मांगे हैं। इस तरीके से 20% परसेंटेज ही हमने क्या किया है, कोयले को जो है वो इम्पोर्ट किया है अपने कंट्री में। तो जाहिर सी बात है अगर 80% परसेंटेज इंपोर्ट नहीं किया तो हमें कहीं ना कहीं पावर शॉर्टेज देखने को मिलेगी। नेक्स्ट हमारा क्या होता है कि causes of the power crisis. अब ये जो हमारे भारत में पावर की क्राइसिस आ रही है ये क्यों आ रही है, इसके बारे में अगर हम बात करें तो advancement of the technology and revival of the economic activities after COVID nineteen disruption propelled electricity demand. अब क्या हुआ था कि 2019 में, ठीक है, कोविड दो हज़ार उन्नीस नहीं दो हज़ार बीस इक्कीस तक हमारे यहाँ कोविड नाइन्टीन था, ठीक है। तो 2020 या फिर 2021 में जैसे ही कोविड नाइन्टीन खत्म हुआ उसके बाद हमारे जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ थी, जो प्रौद्योगिक विकास थे वो शुरू हो गए और हमारे टेक्नोलॉजी जो थी वो काम करना शुरू हो गई और वो एडवांस भी हो गई थी। इसके कारण हमें क्या हुआ कि इलेक्ट्रिसिटी की अब ज़रूरत पड़ी, ठीक है। इन अप्रैल 2022 यानी कि अप्रैल 2022 में क्या हुआ कि एवरेज डेली एनर्जी यानी कि प्रतिदिन की जो एवरेज एनर्जी होती है उसकी जो रिक्वायरमेंट थी, जो उसकी ज़रूरत थी, increase to four thousand and four thousand five hundred and twelve million unit while it was three thousand and nine hundred and forty one million unit in April two thousand and twenty one. तो 2022 के अप्रैल में क्या हुआ, जो हमारी डेली एवरेज एनर्जी रिक्वायरमेंट होती थी वो जो है वो 4512 मिलियन यूनिट्स हो गई थी, जो कि यह जो यूनिट की एनर्जी है, ये जो एवरेज एनर्जी है वो कितनी होनी चाहिए थी 2021 में, इसकी जो रिक्वायरमेंट थी वो कितनी थी 3941 मिलियन यूनिट हुआ करती थी। रजिस्टरिंग ऑफ 45% परसेंटेज ग्रोथ। अब इससे क्या हुआ कि हमने देखा कि हमारा 2021 और 2022 के अप्रैल के महीने के बीच में कितने तरीके की ग्रोथ हो गई, तो फोर्टीन पॉइंट परसेंटेज यानी कि ऑलमोस्ट 15 परसेंटेज का जो ग्रोथ है वो हमें देखने को मिला। Use of the electricity in many industries, railway, agriculture, ठीक है, railway industries, agriculture and household are increase. यानी कि क्या हुआ है कि जो हमारी इलेक्ट्रिसिटी है जो यूज़ करी जाती है कई सारे इंडस्ट्रीज़ के द्वारा, जिनमें कि रेलवे हो गया, एग्रीकल्चर हो गया और जो हमारे हाउस होल्ड हो गए, उनके द्वारा जो एनर्जी का यूज़ किया जा रहा है वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। The thermal power plant of India are also running much below their capacity. यानी कि जो भारत के थर्मल पावर प्लांट है जो ऊर्जा बनाते हैं, जो कैपेसिटी उनके पास है, वे उससे काफ़ी ज़्यादा नीचे जो है वो चल रहे हैं। Which could have be manage, अगर उनको इस पावर शॉर्टेज को मैनेज करना है तो वे कर सकते हैं। This demand surge by the ramping of the thermal generation. तो वो डिमांड कैसे खत्म हो सकती है कि वे अपना जो अधिक से अधिक है वो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं, तो कहीं ना कहीं वो इस चीज़ को जो है वो ख़त्म कर सकते हैं और वो इस चीज़ को मैनेज कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए क्या चाहिए, इसके लिए हमें कोयला चाहिए और कोयला जो है वो आ नहीं रही है। इसका कारण क्या है, इसका कारण एक और है कि cash flow problem in the electricity sector is also one of the reason of the power crisis. यानी कि जो हमारा कैश फ्लो होता है, जैसे जो कंपनियां बिजली बेचती हैं उनको पैसे भी चाहिए होते हैं, तो वो जो कैश फ्लो होता है यानी कि वापस से उनको पैसे मिल जाए, ये चीज़ जो है वो हमें देखने को नहीं मिलती। कैश फ्लो नहीं होता, यानी कि जो बिजली का बिल है उसको लोग जो है वो पे नहीं करते। The electricity sector has also one of the reason, इसका एक इकलौता कारण तो नहीं बोल सकते, लेकिन हाँ एक कारण ये भी ज़रूर है कि हमारे देश में जो है वो पावर क्राइसिस यानी कि जो पावर शॉर्टेज है वो देखने को मिल रही है। The inavailability of discoms to recover cost, मतलब कि जो उनके पैसे लगे हैं उन पैसों को भी वो रिकवर कर ले, इस ऐसा भी उनके साथ नहीं होता। और resultant in a huge outstanding dues, और क्या है कि हमारे जो कंपनी है जो कि लाइट देती हैं उनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा जो कर्जा है वो हो चुका है, जिसकी वजह से क्या होती है कि जो वो कोयला है वो नहीं खरीद पाते होंगे और हमें जो इलेक्ट्रिसिटी है वो नहीं मिल पाती होगी। एज अ रिजल्ट, इसके रिजल्ट में हम क्या कह सकते हैं, as a result power generation companies default of payment to Coal India Limited. यानी कि इससे क्या होता है कि जो हमारी पावर कॉरपोरेशन कंपनीज हैं, जैसे कि एनटीपीसी हो गया या फिर ऐसे और भी जैसे कंपनीज हो गई, उनको क्या होना पड़ता है, पैसे जो ला करके कोल इंडिया लिमिटेड को देना पड़ता है, जहां से वे कोयले को खरीदते हैं। तो ना ही उनके पास पेमेंट है, ना ही उनके पास पैसे हैं कि वो पेमेंट करें, और इसके वजह से कोल इंडिया लिमिटेड जो है वो उनको कोयला सप्लाई नहीं कर पाती है, which creates problem in a coal supply. जो क्या होती है, कहीं ना कहीं जो पैसे हैं वो पे नहीं किए जाएंगे तो कोल सप्लाई में जो है वो दिक्कत हो जाएगी। This reflect both operational efficiency and poor recovery due to from the customers. मतलब क्या है कि ये जो है वो दोनों ही चीज़ों को रिफ्लेक्ट करता है। वो दो चीज़ कौन कौन सी हैं, ऑपरेशनल इफिशियंसी, यानी कि जो है ऑपरेशनल इफिशियंसी का मतलब ऐसा होगा कि हम जो अपनी प्रक्रिया है उसको अच्छे तरीके से नहीं कर पाते हैं, और साथ ही साथ पुअर रिकवरी, और हमारी जो रिकवरी है, जो हम बिजली देते हैं उसके जो पैसे आते हैं उसकी रिकवरी काफ़ी ख़राब है, इसके वजह से हमको जो है वो पावर शॉर्टेज देखने को मिलता है। Due to war in Ukraine, अभी हमने देखा कि यूक्रेन और रशिया का वार चल रहा था, तो उसके वजह से हमारा देश जो है वो कैसे प्रभावित हो गया। तो due to war in Ukraine international export market coal prices have soared to over four hundred dollar a ton from the around fifteen, uh, fifty dollar a ton in two thousand twenty। अब सोच के देखो कि लड़ाई जो है वो यूक्रेन में चल रही है, लेकिन इंटरनेशनल मार्केट में जो कोयले के दाम है वे काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए। और ये दाम कितने बढ़ गए, तो पहले जो कोयला हमारा एक टन पचास डॉलर में मिला करता था, आज उसकी कीमत जो है वो चार सौ डॉलर हो गई है एक टन कोयले की। तो कहीं ना कहीं कोयले की जो कीमत है वो भी ज़्यादा बढ़ गई है दो हज़ार बीस के तुलना में, तो इसलिए हमारे भारत सरकार जो है वो कोयला ज़्यादा नहीं खरीद पा रही है। अगर हम बात करें how power crisis can be address, यानी कि जो हमारा पावर क्राइसिस आ रहा है उस पावर क्राइसिस को कैसे ख़त्म किया जा सकता है, इसके बारे में अगर हम बात करें तो क्या, क्या हो सकता है। To address the problem of power crisis in India, यानी कि भारत में अगर हमें पावर क्राइसिस को जो है वो कम करना है तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं। There is need to change our planning, हमें अपने जो प्लानिंग है उसको बदलने की आवश्यकता है, एंड पॉलिसीज, और जो भी हमारे पॉलिसीज हैं उनको भी चेंज करने की जो है ज़रूरत आ पड़ी है। From one of the primarily managing scarcity to one of the flexibility resiliency, मतलब क्या है, मतलब ये है कि हमें अपने जो प्राइमरली मैनेजिंग स्कारसिटी है, यानी कि जो हमें शुरुआती चीज़ों में जो कमी देखने को मिलेगी उसके अलावा भी हमें उस चीज़ पर जो है वो बने रहना होगा। जैसे कि मान लो अगर हम अभी भी रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ जाते हैं तो क्या होगा कि हमें एनर्जी की कमी शुरुआत में देखने को मिलेगी, तो इसके अलावा भी हम बोल सकते हैं कि हमें जो है वो उसके साथ जो है वो टिके होना चाहिए, उसके साथ जो है वो बना होना चाहिए। Policy should be prepared focusing the long term structural solution that the address distribution, financial visibility and the robust mechanism for the resources planning. मतलब क्या है कि हमारे पास एक रोबुस्ट यानी कि बोल सकते हो स्ट्रॉन्ग मैकेनिज्म और रिसोर्सेज की जो है वो प्लानिंग होनी चाहिए, जिस तरीके से हम अपने पॉलिसीज को आगे की तरफ प्रिपेयर कर सके। और हमारा फोकस होना चाहिए कि लॉन्ग टर्म, लॉन्ग टर्म में हम अपने जो पावर क्राइसिस है इस चीज़ को हम कैसे ख़त्म कर सकते हैं, इसके ऊपर हम काम करें। Focus should be given to ensure the power plant work efficiency, ठीक है, तो हमें इस चीज़ पर भी ध्यान देना चाहिए, फोकस होना चाहिए कि हमारे जो पावर प्लांट है उनके जो कार्य है वो काफ़ी इफिशियंट हो और वे ज़्यादा से ज़्यादा जो एनर्जी है वो प्रोड्यूस कर पाएँ। अगर हम नेक्स्ट बात करें कि हम अपने पावर क्राइसिस को किस तरीके से अब एक तरीके से ओवरकम कर सकते हैं या फिर एड्रेस कर सकते हैं, तो वो क्या हो सकता है, strategic approach to low cost energy transition like renewable energy and opportunities for the diversification in energy mix in a crucial to address presenting power shortage. मतलब क्या है इसका मतलब ये है कि हमारी जो स्ट्रेटजी होनी चाहिए वो ये होनी चाहिए कि हमारा जो अप्रोच है वो लो कॉस्ट एनर्जी की तरफ ज़्यादा हो, जैसे कि रेन्यूएबल यानी कि अक्षय एनर्जी जो हो गई, जो एनर्जी कभी ख़त्म नहीं होती या फिर उसका लिए हमें पैसे ज़्यादा खर्च नहीं करने पड़ते, उस एनर्जी की तरफ जो है हमें जाना चाहिए, जो कि लो कॉस्ट एनर्जी भी कही जाती है। इसके वजह से क्या होगा कि जो हमारी अपॉर्चुनिटी होगी, ठीक है, यानी कि जो हमारा एक अपॉर्चुनिटी होगा डाइवर्सिफिकेशन ऑफ एनर्जी का, वो एक बोल सकते हो कि क्रूशियल टाइम के बाद हमारी जो ये एनर्जी पावर की शॉर्टेज है वो कम हो जाएगी, ठीक है।
More focus should be given by ramping up production from the renewable energy resources for the long term power security. यानी कि क्या है कि हमारी जो फोकस होनी चाहिए वो ज़्यादा से ज़्यादा किस चीज़ पे होनी चाहिए, रिन्यूएबल एनर्जी पे होनी चाहिए, जिससे हम क्या कर सकते हैं, रैंपिंग कर सकते हैं, ठीक है, जो हमारी एक तरीके से पावर शॉर्टेज चल रही है उस चीज़ को, और अपने प्रोडक्शन को हम बढ़ा सकते हैं। जितना ज़्यादा हम प्रोडक्शन बढ़ाएंगे रिन्यूएबल एनर्जी का, उतनी ही ज़्यादा हमें पावर सिक्योरिटी रहेगी और, और हमें जो है वो क्या नहीं देखने को मिलेगी, पावर क्राइसिस भारत में देखने को नहीं मिलेगी। कंक्लूजन हम क्या देख सकते हैं, as India's power demand is set to rise subsequently and become more variable, यानी कि भारत में जो पावर की डिमांड है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है और जाहिर सी बात है वो आगे भी ऐसे ही परिवर्तनीय तरीके से बढ़ती जाएगी। It is time to act for the long term resilience of the India's power sector. तो अब ये समय आ चुका है कि हम भारत को जो है वो एक लॉन्ग टर्म रेजिलियंस के साथ लेकर के चले, जिसमें कि हम पावर सेक्टर की भी बात कर रहे हों। Renewable sources of power generation should be ramp up the production of electricity of the fulfil the need, the need of growing demand of power. यानी कि क्या है कि हमारे जो भारत है उसको रिन्यूएबल सोर्सेज की तरफ जो है वो अपना ध्यान देना चाहिए और पावर का जो जनरेशन है वो रिन्यूएबल, रिन्यूएबल सोर्सेज के थ्रू ही करना चाहिए, जिससे कि क्या होगा कि हमारे जो इलेक्ट्रिसिटी की प्रोडक्शन होगी वो काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी और वो हमारे जो डिमांड है पावर की उसको वो कहीं ना कहीं फुलफिल करेगी, जो कि हमारे पावर की बढ़ती हुई डिमांड है। तो आई होप कि आपको जो सेशन है वो समझ में आया होगा। तो thank you for attending the session guys. If you like the session please do like and do share with your friend and do subscribe our channel also. Join our Telegram defence student community. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।